हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 6 की Worksheet No. 9, जो कि 5 Aug 2021 की worksheet है और आज का सब्जेक्ट है Social Science और टॉपिक है वेयर डिड पीपल लिव, लोग कहाँ रहते थे। While eating your food, have you ever thought from where and from when and where that wheat or rice in your food began to grow? आपने क्या कभी भी सोचा है कि जो आप गेहूं, राइस या और दूसरी चीज़ें खा रही हैं वो कब और कहाँ पे उगाना शुरू किया गया? Let's find the answer of this question through the given map. तो सबसे पहले हम इस मैप को स्टडी करते हैं। देखो यहाँ पे हमें कुछ रिवर्स दे रखी हैं। सबसे पहले देखो यहाँ पे है किरथर रेंज, यहाँ पे है सुलेमान रेंज। ये सारे पहाड़ हैं, जैसे हिमालयन है सेम ऐसे ही। इसके अलावा यहाँ पे एक रिवर है जो कि है इंडस रिवर। अब इसमें कुछ और भी रिवर्स आके मिलती हैं जिनको हम कहते हैं ट्रिब्यूटरीज, जैसे झेलम, चेनाब, रावी एंड सतलुज, और यहाँ पे ब्यास रिवर भी है। इसके अलावा ये है गंगा रिवर और इसमें आकर कुछ मिलने वाली नदियाँ हैं यमुना, चंबल एंड सोन। और क्योंकि ये सारी नदियाँ आके गंगा रिवर में मिलती हैं इसलिए इन सारी रिवर्स को कहते हैं गंगा रिवर की ट्रिब्यूटरीज। ठीक है, यहाँ पे विंध्यास रेंज है, यहाँ पे सतपुड़ा रेंज है और इस सतपुड़ा रेंज के जस्ट ऊपर नर्मदा रिवर है और उसके नीचे ताप्ती रिवर है। यहाँ Mahanadi river, Godavari river, Krishna river, Pennar river and Kaveri river और तुंगभद्रा रिवर ट्रिब्यूटरी है कृष्णा रिवर की। ठीक है, अब यहाँ पे है वेस्टर्न घाट्स, यहाँ पे रेंजेस हैं और यहाँ पे रेंजेस हैं जिसको कहते हैं ईस्टर्न घाट्स। ठीक है, अब इसके बाद हमें क्या दे रखा है आगे, now find the Sulaiman and Kirthar hills to the north west of India. In this region about 8000 years ago human began to grow crops like wheat and barley. यहाँ पे देखो हमने दो रेंजेस देखी, Kirthar range and Sulaiman range. यही वो एरिया है जहाँ पे वीट का कल्टीवेशन शुरू हुआ था, स्टार्ट हुआ था आज से ऑलमोस्ट 8000 इयर्स पहले। ठीक है, कौन कौन सी क्रॉप्स हैं? Wheats and barley. नेक्स्ट है locate the Garo hills to the north east and Vindhyas in the central India. These were some of the other areas where agriculture developed. तो सबसे पहले हमें गारो हिल्स और विंध्या हिल्स देखनी है। तो गारो हिल्स तो हैं यहाँ पे और विंध्याज हैं यहाँ पे। ठीक है, अब यहाँ पे क्या शुरू हुआ था? राइस का कल्टीवेशन स्टार्ट हुआ था।
The places where rice was first grown are northern north of the Vindhyas. तो जहाँ पे हमें ये विंध्यास नज़र आ रहे हैं, इसके जस्ट आसपास ऊपर की साइड यानी वेस्ट नदर्न साइड में ही राइस का कल्टीवेशन स्टार्ट किया गया था। Trace the river Indus and its tributaries. तो हमने इंडस रिवर देखी और इसकी ट्रिब्यूटरीज भी देखी कि कौन कौन सी हैं। अब ट्रिब्यूटरीज क्या होती हैं? Tributaries are smaller river that flow into the larger river. जैसे कि यहाँ पे इंडस रिवर एक लार्जर रिवर है और उसमें कुछ स्मॉल रिवर्स आकर मिलती हैं। वो कौन कौन सी हैं? Jhelum, Chenab, Ravi, Beas and Sutlej. About 4,700 years ago, some of the earliest cities flourished on the bank of these rivers. तो आज से 4700 years ago बहुत सारे ऐसे सिटीज़ हैं जो इन रिवर्स के आसपास ही स्टैब्लिश हुई थी। ठीक है, अब इसके बेसिस पे हमें कुछ क्वेश्चंस के आंसर लिखने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है fill in the blanks, wheat was first grown in, कहाँ पे ग्रो करनी शुरू हुई थी? सुलेमान एंड किरथार हिल्स में। बी पार्ट है rice was first grown in, तो हमने देखा अभी जो विंध्यास हैं इसके नदर्न पार्ट में ग्रो करना शुरू किया था हमने राइस को, तो हम लिख देंगे in the northern part of Vindhyas. Question number two, what are the names of tributaries of the river Indus. तो इंडस की कौन कौन सी ट्रिब्यूटरीज हैं rivers? Chambal river, Yamuna river and Son river, जो हमें इस मैप में नज़र आ रहा है। ठीक है, अब question number three, in the given map identify the tributaries of river Ganga. Sorry, जो भी हमने क्वेश्चन देखा वो इस वाले क्वेश्चन का आंसर है गंगा रिवर का, और इसमें पूछ रखा है इंडस रिवर का। तो इंडस रिवर की जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो हैं झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास एंड सतलुज, जो हमने मैप में भी देखा था ये सारी रिवर्स। ठीक है, समझ में आ गया? I hope ये आपको worksheet बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी, मैप भी अच्छे से समझ में आया होगा, और साथ ही साथ जो इसमें रिवर्स हैं, जो इनकी ट्रिब्यूटरीज हैं, आप वो याद कर लो क्योंकि एग्जाम में अक्सर इन्हें पूछते हैं। Thank you.